Khatron Ke Khiladi 14 को लेकर एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। मतलब चार ऐसे कंटेस्टेंट्स के नाम निकलकर सामने आ रहे हैं जो अब ऑलमोस्ट कंफर्म्ड हैं खतरों के खिलाड़ी के अगले सीज़न के लिए। और देखिए, इन सभी कंटेस्टेंट्स में बहुत सारी चीज़ें कॉमन हैं। चारों ही कंटेस्टेंट अगर मैं बात करूं तो चारों के चारों ही जो कंटेस्टेंट्स हैं वो कॉमन हैं। अभी तक तो आपने देख ही लिया होगा कि कौन-कौन है। Abhishek Kumar, Khanzaadi, Isha Malviya, Zad Hadid, मतलब जो बिग बॉस OTT 2 में नज़र आए थे Zad Hadid, जो मनीषा रानी के साथ जिनकी बॉन्डिंग के बड़े चर्चे थे स्टार्टिंग में, फिर लेटर ऑन आकांक्षा पुरी को किस करने के चर्चे बहुत हो गए जैद के, तो उनके भी खतरों के खिलाड़ी का नेक्स्ट सीज़न करने की खबरें बहुत ज़ोरों शोरों से। अब ये चारों के चारों एक दूसरे से इंटरलिंक्ड हैं। Abhishek Kumar तो हैं, उनकी एक्स गर्लफ्रेंड Isha Malviya भी शो का हिस्सा बन सकती हैं फॉर श्योर, और ऐसी खबरें हैं कि ऑलमोस्ट हामी भर चुके हैं ये लोग। अब अभिषेक की जो एक्स हैं वो हो सकती हैं साथ में, साथ ही साथ एक ऐसी लड़की जो अभिषेक की शायद प्रेजेंट या फ्यूचर बन सकती थी, Khanzaadi, वो भी हो सकती हैं। हालांकि अब abhizaadi जो है वो क्लियर कर चुके हैं कि भाई वो हम दोनों तो आपस में बस फ्रेंड्स ही हैं, तो फ्रेंडशिप तक ही हमारा जो बॉन्डिंग है वो सीमित है। तो लेकिन जो एक्स हैं वो भी होंगी, जो प्रेजेंट बन सकती थी या फ्यूचर बन सकती थी अब Khanzaadi, वो भी होंगी अभिषेक के साथ। साथ ही साथ Khanzaadi के एक्स यानी कि Zad Hadid, वो भी इस शो का हिस्सा बन सकते हैं। आपको बता दें जैद और Khanzaadi के भी डेट करने के रूमर्स बहुत ज़ोरों शोरों से थे और डेफिनेटली मीडिया के सामने भी बहुत बार दोनों आप साथ में स्पॉट किए गए थे। हालांकि ऑफिशियली कभी ऐसा कंफर्मेशन नहीं आया कि जैद और Khanzaadi के बीच में डेटिंग के कुछ ऐसे मैटर हैं, बट ये है कि रूमर्स बहुत ज़ोरों शोरों से थे कि दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे थे, लेकिन आज की डेट में दोनों एक दूसरे से बातचीत नहीं करते हैं। अगर जैद भी Khanzaadi के साथ बिग खतरों के खिलाड़ी माफ़ की जगह नज़र आते हैं करते हुए तो बहुत बड़ा धमाका होने वाला है, क्योंकि देखने में बड़ा मज़ा आएगा कि ये दोनों आपस में कैसे बिहेव करेंगे। और इसके अलावा अभिषेक और ईशा तो डेफिनेटली शो पर होंगे अगर, तो मसाला और एंटरटेनमेंट तो फैंस को ऐसे ही मिल जाएगा। बाकी इस वीडियो को बताइए लेकर आपको क्या है राय कमेंट सेक्शन में, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो।